डियर स्टूडेंट, मैथ की वर्किंग में page number five, question number eleven and twelve को हमने नोटबुक पे सॉल्व करना है। Arrange the following numbers in descending order. इनको हमने डिसेंडिंग, ये थ्री हमारे पास फिगर्स ग्रुप में हैं, इनको हमने डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है। डिसेंडिंग ऑर्डर स्टूडेंट फिर से एक बार याद कर लें, डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब छोटे से बड़े से छोटे की तरफ, ठीक है। अगर आप असेंडिंग ऑर्डर हैं तो आप जा रहे हैं छोटे से बड़े की तरफ, यानी कि जो असल तरतीब है। लेकिन अगर डिसेंडिंग ऑर्डर है तो आपने बड़े अमाउंट से छोटी अमाउंट की तरफ जाना है। तो फर्स्ट स्टार्ट करते हैं, सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन है, seven forty nine, seven forty nine, ये तीनों में सेम है। देन हमारे पास six zero three, six thirty, six thirteen, मतलब जो हमारी बिलियन वाली अमाउंट है, मिलियन वाली, यहाँ पर हमारे चेंजेस हैं। सिक्स ज़ीरो थ्री है, सिक्स थर्टी है, सिक्स थर्टीन है। तो यहाँ पर हमारे पास जो सबसे बड़ा है वो हमारे पास है सिक्स थर्टी, मतलब जो हमारी नंबर वन वाली अमाउंट है सबसे बड़ी वो ये वाली है। इसको हम पहले राइट करेंगे, देन उसके बाद हमारे पास नंबर टू जो अमाउंट है वो है सिक्स थर्टीन, उसके बाद हम इसे राइट करेंगे और देन लास्ट पे ये वाली। इसी तरह थ्री जो है वो हमारा billion, four ten, three four sixteen, three four fifteen. तो सबसे हमारी फोर सिक्सटीन वाली अमाउंट जो है वो सबसे बड़ी है, इसको हम नंबर वन पे राइट करेंगे। देन फोर हंड्रेड फिफ्टीन वाली अमाउंट नंबर टू, इसको यहाँ पर राइट करेंगे और लास्ट पे फोर टेन वाली अमाउंट। स्टार्ट फर्स्ट डिजिट से आपने जो है वो डिसेंडिंग और असेंडिंग का कॉन्सेप्ट रखना है। अगर हमारा यहाँ से स्टार्ट में ही पता चल रहा है तो हम नेक्स्ट जो डिजिट है उनको काउंट नहीं करेंगे, इधर इसके अकॉर्डिंग ही हम अपना डिसेंडिंग ऑर्डर राइट करेंगे। Then write the predecessor of the following. Predecessor मतलब एक नंबर, एक अमाउंट, एक फिगर इससे पीछे। 999, 999 एंड ज़ीरो। अब ज़ीरो जो है थ्री ज़ीरो है, अब ज़ीरो को तो कोई वैल्यू जो है इसको तो कोई इतनी अहमियत नहीं दी जाती ना, तो इसलिए हम इस पूरी अमाउंट को पढ़ेंगे। तो ये हमारा बन जाएगा नाइन थाउजेंड। तो नाइन थाउजेंड से एक डिजिट अगर हम पीछे जाएंगे तो वो हमारा eight thousand nine hundred and ninety nine बन जाएगा। बाकी जो सारी अमाउंट है वो एज इट इज़ राइट करेंगे। नंबर टू में हमारे पास है one four fifty six, seven eighty nine, zero zero one. अब ये देखें स्टार्ट जो हमने किसी भी अमाउंट के या फिगर्स का हमने प्रीडेसर एक नंबर पीछे जाना है तो हम राइट साइड से यहाँ से स्टार्ट करेंगे। वन है तो वन से एक नंबर पीछे हम राइट करेंगे तो वन से पीछे जाएं तो ज़ीरो आता है, बाकी एज इट इज़ अमाउंट। इसी तरह थर्ड वाले में हंड्रेड ज़ीरो है, अब ज़ीरो है, अगली अमाउंट देखेंगे वो भी ज़ीरो है, यानी कोई वैल्यू नहीं, तो ती, तीसरी अमाउंट साथ मिलाएंगे तो हंड्रेड बन जाएगा। हंड्रेड से एक डिजिट अगर हम पीछे जाएंगे तो नाइन्टी नाइन बन जाएगा, बाकी एज इट इज़ ऐसे ही अमाउंट रहने देंगे आप।